Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, कई बार क्या होता है कि जब हम लोग अपने Bike या Scooter के इंजन को स्टार्ट करते हैं तो इंजन को स्टार्ट करते ही हमें अपनी गाड़ी के SILENCER से white smoke, जो धुआं है वो निकलता हुआ दिखाई देता है। लेकिन कुछ समय के बाद या कुछ मिनट में ही ये जो white smoke है, जो धुआं है, वो निकलना बंद हो जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है कि इंजन को स्टार्ट करते समय तो धुआं निकलता है, लेकिन ड्यूरिंग रनिंग पीरियड Bike को, गाड़ी को चलाते हुए ये धुआं बिल्कुल नहीं निकलता है और ये गायब हो जाता है? ये किस वजह से होता है और क्या ये नॉर्मल है या फिर ये कोई प्रॉब्लम है, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। वैसे कंटिन्यूअसली लगातार सफेद धुआं और काला धुआं गाड़ियों से क्यों निकलता है, इसके ऊपर मैंने दो सेपरेट वीडियोस बनाया है। दोनों ही वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आज के इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स देखिए, इंटरनल कंबशन इंजन जो हमारी गाड़ियों में, हमारे Bike या Scooter में लगा हुआ होता है, वहां पे क्या होता है कि कंबशन स्ट्रोक के टाइम पे जब हवा और पेट्रोल जलता है तो इस कंबशन प्रोसेस के वजह से जो EXHAUST गैसेस प्रोड्यूस होती है उसमें बहुत तरह की अलग अलग गैसेस प्रेजेंट होती है, जैसे कि hydrocarbon, carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur oxide, nitrogen oxide, particulate matter और भी अलग अलग गैसेस। साथ ही इन गैसेस के अलावा कंबशन प्रोसेस के वजह से जो water vapor है वो भी प्रोड्यूस होता है इंजन के अंदर में। हिंदी में से कहते हैं जल वाष्प। अब देखिए, कई बार क्या होता है कि ये जो water vapor है वो हमारी गाड़ियों का जो muffler है, जिसे बहुत से लोग SILENCER कहते हैं, तो उस muffler में water vapor कंडेंस हो जाता है, जमा हो जाता है। फिर हम लोग सुबह में या काफ़ी लंबे समय तक अपनी गाड़ी को पार्किंग में खड़ी करने के बाद जब उस गाड़ी के इंजन को स्टार्ट करते हैं तो क्या होता है कि जो EXHAUST system है, जो EXHAUST पाइप है, जो SILENCER है, उसके हीट के वजह से, उसके गर्मी की वजह से क्या होता है कि ये जो water vapor जमा हुए हुए है, ये water vapor वेपोराइज होने लगते हैं। आसान लफ्ज में करना हो तो ये जो water vapor है, जो जल वाष्प है, वो स्टीम में, भाप में, वाष्प में जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं। और उसके बाद ये जो water vapor है, जो स्टीम्ड हो गया है, जो कि वेपोराइज हो चुका है, वही SILENCER से बाहर निकलता है, जो कि हमें देखने में तो ऐसा लगता है कि ये सफ़ेद धुआं है, लेकिन एक्चुअली वो स्टीम होता है, वो भाप होता है। और धुआं जैसा इसलिए लगता है क्योंकि वो जो EXHAUST गैसेस है उनके साथ ही मिलके निकल रही है, तो देखने में थोड़ा ज़्यादा विजिबल हो जाता है और देखने में धुआं जैसा सफ़ेद धुआं लगता है, लेकिन वो भाप है, वो सफ़ेद धुआं नहीं है। और जैसे ही जितना भी water vapor है जो कि कंडेंस्ड हुआ हुआ जमा हुआ है, वो वेपराइज होकर पूरा का पूरा बाहर निकल जाता है। तो फिर कुछ देर के बाद या कुछ मिनट में ही हमें देखने को मिलता है कि अब तो कोई धुआं नहीं निकल रहा है, क्योंकि एक्चुअली में तो water vapor सारा सारा वेपराइज होकर निकल चुका है। और इस वजह से भी जो ड्यूरिंग रनिंग पीरियड जब हम लोग अपनी गाड़ियों को चला रहे होते हैं तो भी धुआं निकलते हुए नहीं दिखाई देता है। तो बेसिकली ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बहुत ही नॉर्मल सी बात है। अगर ऐसा हो रहा तो बहुत चिंता करने वाली बात कोई नहीं है और ख़ास करके ठंड के मौसम में इस तरह का प्रॉब्लम बाकी के मौसम के मुकाबले ज़्यादा देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.